What is that exactly?
Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे कॉइन्स के बारे में जिनमें मुझे लगता है कि एक बड़ा मूव आ सकता है और वो आपको शॉर्ट टर्म में एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं। साथ ही जो लोग नए हमसे जुड़ रहे हैं तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अभी तक आपने मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, मेरे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दो लिंक देखने को मिल जाएंगे, उन दोनों लिंक के थ्रू आपको इस चैनल को ज्वाइन कर लेना है। ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर मार्केट की जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती है, करंट अपडेट्स होती है, वो यहाँ पर मैं सबसे पहले शेयर करने की कोशिश करता हूँ। और अगर वो लिंक काम ना कर रहे हो तो मेरा जो यूजर नेम है आप इसको देख सकते हैं, I am Samjha Do Bhaiya मेरा यूजर नेम है। यहाँ पर एम स्मॉल एम है, ए एम वाला एम नहीं है। और इस वीडियो को आपको लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। आपका एक लाइक मुझे काफी ज्यादा मोटिवेट करता है। मुझे लगता है कि लोगों को मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है और मैं और भी अच्छे से रिसर्च करूं, और भी ज्यादा डीप रिसर्च करूं, जिससे कि आप और भी ज्यादा खुश हो और आपका काफी प्रॉफिट हो। ठीक है, तो आपको लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। आपका एक लाइक करने में कुछ भी नहीं जाएगा। सीधा बात करते हैं बीटीसी के ऊपर। कल हम इसके ऊपर डिस्कस कर रहे थे कि भैया बीटीसी का जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है वो 48 का है। 48 के लेवल से इसको रिजेक्शन मिल सकती है क्योंकि यहां से इसको एक काफी बड़ा ब्रेकआउट मिला था और यहां इसको एक बड़ा रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है। अगर यहां से इसको रिजेक्शन मिली तो प्राइस जो है आपको 45,500 के तकरीबन देखने को मिल सकती है। लेकिन इससे पहले का इसका जो माइनर रेजिस्टेंस जोन है, माइनर सपोर्ट जोन है, वो ये रहेगा जो कि है 47,000 के अराउंड। यहाँ पर आप देख सकते हो बेखूबी यहाँ पर इसने एक अच्छा सपोर्ट बनाया हुआ है और अगर ये सपोर्ट टूटता है तो प्राइस आपको फिर यहां पर देखने को मिल सकती है। और यहां पर आप देख सकते हो कि फिबोनाची का जो गोल्डन लेवल है 618, ये भी यहां पर ही आ रहा है। इसका रेजिस्टेंस लेवल जो है फिबोनाची का गोल्डन लेवल है। अगर बीटीसी इस लेवल को जो कि फिबोनाची का गोल्डन लेवल है 0.618, इसको ब्रेकआउट कर देता है तो प्राइस आपको इसके नेक्स्ट लेवल यानी कि 50,000 पर देखने को मिल सकती है। 50,000 से लेकर 50,500 का इसका एक इंपॉर्टेंट जोन होगा। यहां से इसको ब्रेकआउट मिलता है तो आपको बीटीसी की प्राइस लगभग यहां पर देखने को मिल सकती है, जहां से बीटीसी को एक बड़ा क्रैश मिला था जो कि था 50,800 900 के तकरीबन। यहां पर आपको प्राइस देखने को मिल सकती है। तो अभी अक्टूबर के अर्ली डेज है, अभी अक्टूबर की शुरुआत ही हुई है एंड let's see कि अभी हमें एक करेक्शन देखने को मिलता है या नहीं। क्या बीटीसी की प्राइस इस लेवल को ब्रेकआउट करती है या फिर यहां से हमें 45,500 के लेवल पर अगेन बीटीसी देखने को मिलता है। अब हम सीधा हमारे अल्ट कॉइन्स की तरफ आ जाते हैं। आप में से कई लोगों ने ADA के बारे में पूछा है कि भैया ADA का भी क्या सीन चल रहा है, ADA का क्या हो सकता है। तो देखो ADA जो है अभी एक फॉलिंग वेज चैनल में चल रहा है। इसने तीन अटेम्प्ट में अपनी ब्रेकआउट करने की कोशिश करी थी लेकिन ब्रेकआउट नहीं हुआ। फोर्थ अटेम्प्ट में भी इसको रिजेक्शन मिला और ये अभी फोर्थ अटेम्प्ट में इसको ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है। अभी हम देखते हैं कि बीटीसी क्या अपने 48 के लेवल को ब्रेकआउट करता है। अगर बीटीसी 48 के लेवल को ब्रेकआउट करता है, 50,500 के लेवल के आसपास आता है, तो इस लेवल का भी जरूर से ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। फिर हमें प्राइस लगभग 193 से 194 के बीच में देखने को मिल सकती है। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग प्राइस आपको यहां पर जो कि इसका गोल्डन रेशियो है फिबोनाची के अकॉर्डिंग 0.618, जो कि है तकरीबन दो सौ पांच रुपए, दो सौ पांच रुपए तक का आपको एक बड़ा पंप देखने को मिल सकता है अगर इस फॉलिंग चैनल का ब्रेकआउट होता है।
अब हम बात करते हैं हमारे फर्स्ट अल्ट कॉइन के बारे में, जिसमें एक बड़ा मूव आ सकता है मेरे अकॉर्डिंग। दोस्तों एच बार के ऊपर हमने पहले भी डिस्कशन करा हुआ है, सात तारीख का इनका मेन नेट इवेंट है और हमने अक्सर ये देखा है कि जब भी किसी कॉइन की इवेंट डेट आती है, उस इवेंट डेट के बाद में उस कॉइन की कीमत में एक बड़ी गिरावट भी हमें देखने को मिलती है। इथीरियम को आप छोड़ दो, इथीरियम का जो लंदन हार्ड फोर्क था उसके बाद में इथीरियम की प्राइस में काफी बड़ा उछाल आया था, लेकिन इसके अलावा जितने भी कॉइन्स के इवेंट आए हैं उनके इवेंट के बाद में उन कॉइन्स की कीमत में एक बड़ी गिरावट भी हमें देखने को मिली है। ये चीज आपने कई बार नोटिस करी होगी। अगर हम कार्डानो की बात करें तो कार्डानो के इवेंट के बाद में भी कार्डानो की प्राइस में एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी। अभी हम देखते हैं कि सात तारीख का जो इनका मेननेट इवेंट है इसका कितना इफेक्ट इसकी प्राइस पर देखने को मिलता है एच बार की कीमत पर। क्या इनके नेटवर्क में एक बड़ा अपग्रेडेशन आएगा, क्या बड़ा इंप्रूवमेंट हमें इनके नेटवर्क पे देखने को मिलेगा। और एच बार फंडामेंटली काफी स्ट्रॉन्ग है, इसके बारे में मैं आपको कई बार बता चुका हूं। अगर हम अभी एच बार की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो कि जिन्होंने भी डिप में इसको बाई करा होगा इस लेवल पर, हमारा ये जो बाइंग जोन था 23 से लेकर 2309 से लेकर 24 का, यहां पर से एच बार ने लगभग 40% तक का एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हो लगभग 40% तक का एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है। और कल हम इस लेवल के बारे में डिस्कशन कर रहे थे कि अगर इस लेवल का ब्रेकआउट हो जाता है तो हमारा जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो होगा 35 के अराउंड। 35 के अराउंड पहले भी ये आया था एच बार और मैंने आपको कहा था कि इसका एक बार रिजेक्शन होने दो, यानी कि इसको सपोर्ट कंफर्म होने दो, और सपोर्ट के कंफर्म होने के बाद में यहां पर एक एंट्री बन रही है और तब आपको यहां पर या फिर अपने प्रॉफिट के अकॉर्डिंग इसको सेल आउट करना है या फिर आपको प्रॉफिट बुक करना है। तो अभी क्या हो सकता है कि इसका अभी ब्रेकआउट हो रहा है, ब्रेकआउट होने के बाद में आपको यहां तक प्राइस देखने को मिल सकती है। मैं एंट्री लेवल आपको मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। अगर हम यूएसडीटी की प्राइस में बात करें तो यूएसडीटी की देखो यहां पर इसको एक कंफर्मेशन मिला है 0.38 के तकरीबन, और अब जो इसका टारगेट बन रहा है वो है 0.45 के तकरीबन, 0.45 पर इसका एक लेवल बन रहा है। तो यहां पर आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो अगर जिन्होंने यहां पर एंट्री ली थी। और दोस्तों एच बार से जुड़ी हुई जो भी अर्जेंट अपडेट निकल के आती है, जो भी रेगुलर अपडेट्स आती है, वो मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं। रिसेंटली जो बड़ी अपडेट निकल के आई थी कि आईआईटी मद्रास भी अब इनकी काउंसिल में शामिल हो चुकी है, जो कि इनके लिए काफी बड़ी बात है। ठीक है, तो एच बार आपको डेफिनेटली एक बड़ा प्रॉफिट देगा और जो भी मार्केट से इसके रिगार्डिंग बड़ी अपडेट निकल के आएगी वो सारी अपडेट्स मैं यहां पर मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर आपके साथ शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट कॉइन की तरफ अपन बढ़ते हैं जो कि है आईसीपी। आईसीपी के बारे में भी हम कल डिस्कशन कर चुके हैं, लेकिन अगेन मैं आपको बताना चाहूंगा इस लेवल के बारे में देखो हम कल डिस्कस कर रहे थे, जो कि इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहा है और अब इसका इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन भी होगा। यहां पर इसने देखो कितनी बार एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनाया है, तो अब जो इसका ये सपोर्ट लेवल है अब इसके लिए एक तगड़ा रेजिस्टेंस बन चुका है। अगर ये इसको ब्रेकआउट कर देता है देन हमें प्राइस इसकी यहां पर देखने को मिल सकती है जो कि है 4739 तक। अगर इस लेवल का भी हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो प्राइस आपको लगभग इस लेवल पर देखने को मिल सकती है जो कि है 5238। तो आईसीपी का जरूर से आप ध्यान रखना, आईसीपी आपको शॉर्ट टर्म में एक बड़ा प्रॉफिट देने वाला है।
नेक्स्ट कॉइन की तरफ हम बढ़ते हैं जो कि है फैंटम। अब फैंटम के बारे में मैंने आज से पहले कभी बात नहीं करी है। आप में से कई लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करा है कि भैया फैंटम के बारे में कुछ बताइए, फैंटम का भी एक क्या हो सकता है। तो फैंटम ने लगभग एक दो महीने के अंदर ही जुलाई से लेकर अब तक आपको लगभग 360% तक का एक बड़ा प्रॉफिट दिया है, ठीक है। ये जो कॉइन है फंडामेंटली काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर हम बात करें ये है क्या, फैंटम जो है बेसिकली एक एडवांस ब्लॉकचेन प्रोजेक्ट है जिस पर आप कस्टमाइज डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस और एनएफटी बना सकते हो। इसके अलावा जो इनका मेन एम है, जिस प्रॉब्लम पर ये काम कर रहे हैं, जिस प्रॉब्लम को ये सोल्व करना चाह रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो aim to find solution to increase the speed, security and scalability of decentralise cryptocurrency. साथ ही ये ट्राइलेमा के ऊपर भी काम कर रहे हैं। ट्राइलेमा आपको पता ही है कि अगर एक नेटवर्क डिसेंट्रलाइज होगा तो वो या तो सिक्योरिटी दे सकता है या स्केलेबिलिटी दे सकता है, ठीक है। इसके अलावा इनसे जुड़ी हुई यानी कि फैंटम से जुड़ी हुई जो update निकल के आई थी वो ये थी कि ताजिकिस्तान के साथ इन्होंने हाथ मिलाया है, ओरियन बैंक के साथ ये मिलकर ताजिकिस्तान की सीबीडीसी बनाने के ऊपर काम कर रहे हैं, यानी कि सीबीडीसी लॉन्च करने के ऊपर काम कर रहे हैं, जो कि काफी बड़ी बात है कि ये एक सरकार के साथ मिलकर उनकी सीबीडीसी बनाने के ऊपर काम कर रहे हैं। साथ ही एक और update निकल के आई है कि इन्होंने फैंटम नेटवर्क ने अपना पहला एनएफटी मार्केट प्लेस लॉन्च करा है। बीटा वर्जन इनका अभी रिलीज हो चुका है और जो इसके मेन फीचर्स है zero percent commission with near zero percent transaction cost, जो कि काफी बड़ी बात है। तो फैंटम नेटवर्क जो है एनएफटी मार्केट प्लेस में भी अब आ चुका है और एनएफटी मार्केट प्लेस का अभी कितना ज्यादा बूम है वो आपको पता ही है। अगर हम इसकी प्राइस के ऊपर बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो अभी जो इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था वो था एटी नाइन रुपीज और यहां से अब इसको जो रिजेक्शन मिल रहा है वो है एक सौ सोलह रुपए के तकरीबन। अगर ये इस लेवल को ब्रेकआउट कर देता है, इसका ब्रेकआउट हो जाता है, यहां पर ये रिटेस्टिंग के लिए आता है, तो देन इसका जो एक लेवल होगा वो होगा वन ट्वेंटी सेवन का और इसके बाद आपको प्राइस लगभग डेढ़ सौ रुपए के तकरीबन देखने को मिलती है। अगर इसका एक्चुअल ब्रेकआउट हो जाता है और ये लेवल भी इजीली ब्रेकआउट हो जाता है तो यहां से अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें, लगभग हम यहां से देखते हैं, यहां से लेकर यहां तक आपको थर्टी परसेंट तक का मोटा मोटा कह सकते हैं कि थर्टी परसेंट तक का आपको ये प्रॉफिट दे सकता है। तो इस कॉइन के ऊपर आप जरूर से ध्यान रखना। साथ ही आपके लिए एक और गुड न्यूज है कि ग्रे स्केल ने अब सोलाना और यूनिस्वैप को भी ऐड कर लिया है। ग्रे स्केल आपको पता ही होगा, इसके बारे में हम जुलाई में कई बार बात कर चुके हैं कि ग्रे स्केल का सीबी, ग्रे स्केल का जो bitcoin फंड था वो ठीक है, और अट्ठारह तारीख को ये जो नाम था काफी चर्चा में रहा था ग्रे स्केल। तो इससे जुड़ी एक और बड़ी update है कि ग्रे स्केल ने, ग्रे स्केल ट्रस्ट ने अब सोलाना और यूनिस्वैप को भी ऐड कर दिया है। तो काफी बड़ी बात है ये इन दोनों ही कॉइन्स के बारे में। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन तीनों ही कॉइन्स के ऊपर आपको पैनी नजर रखनी है कि ये आपको कब एक अच्छा प्रॉफिट देंगी और कब आपको इसमें एंट्री लेना है। वैसे तो मैं एंट्री लेवल अपने ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम करते हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई update के साथ। टिल देन जय हिंद जय भारत।